यूपी वारियर्स के खिलाफ मुंबई इंडियंस की शानदार जीत के साथ मुंबई इंडियंस की टीम पहुंची डब्ल्यूपीएल के फाइनल में। पहले तो आया एन सब्सक्राइबर ब्रांड का तूफान, उसके बाद मुंबई इंडियंस टीम की तरफ से एक गेंदबाज ने लिया हैट्रिक। तो दोस्तों ऐसे में क्या मैच का पूरा हाईलाइट वीडियो बताते हैं हम आपको इस वीडियो में। लेकिन दोस्तों इससे पहले आप भी चाहते हैं कि मुंबई इंडियंस की टीम डब्ल्यू लेकिन दोस्तों इससे पहले आप भी यदि harmanpreetkaur को एक बेहतरीन कप्तान मानते हैं तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। दोस्तों डब्ल्यूपीएल में आज एलिमिनेटर मुकाबला मुंबई इंडियंस और यूपी वॉरियर्स के बीच खेला गया। इस मैच में यूपी वॉरियर्स की टीम ने टॉस जीतकर पहले फील्डिंग करने का फैसला किया और पहले बल्लेबाजी करने के लिए उतरी मुंबई इंडियंस टीम की शुरुआत बेहद ही शानदार रही और मुंबई इंडियंस की टीम ने इस मैच में पहले बल्लेबाजी करते हुए चार विकेट के नुकसान पर एक सौ बिरासी रनों का लक्ष्य खड़ा किया। इस मैच में मुंबई इंडियंस टीम की तरफ से एन सब्सक्राइबर ब्रंट ने मात्र अड़तीस गेंदों में नौ चौके और दो छक्कों के साथ शानदार बहत्तर रन की पारी खेली। वहीं हेलू मैथ्यूज ने मात्र 26 गेंदों में दो चौके और एक छक्के के साथ 26 रन की पारी खेली। वहीं यूपी वॉरियर्स टीम की तरफ से इस मैच में इलेक्ट्रिन ने दो विकेट हासिल किए। लक्ष्य का पीछा करने उतरी यूपी वॉरियर्स टीम की शुरुआत बेहद ही खराब रही और यूपी वॉरियर्स टीम की लगातार क्रमों में विकेट गिरने के कारण यूपी वॉरियर्स टीम को इस मैच में बहत्तर रन से हार का सामना करना पड़ गया। यूपी वॉरियर्स टीम की तरफ से इस मैच में सबसे ज़्यादा रन किरण नागबेड़े ने सत्ताईस गेंदों में चार चौके और तीन छक्के के साथ तैंतालीस रन की पारी खेली। वहीं दीप्ति शर्मा ने बीस गेंदों में तीन चौके के साथ सोलह रन की पारी खेली। वहीं मुंबई इंडियंस टीम की तरफ से इस मैच में सबसे ज़्यादा विकेट Issy Young ने चार ओवर में पंद्रह रन देकर चार विकेट लिए। Issy Young ने इस मैच में हैट्रिक लेकर डब्ल्यू पी एल 23 में पहला हैट्रिक लेने वाले गेंदबाज भी बन गए हैं। उसके बाद मुंबई इंडियंस टीम की तरफ से शेख इसाक ने दो दशमलव चार ओवर में चौबीस रन देकर दो विकेट हासिल किए। मुंबई इंडियंस की टीम इस जीत के साथ ही डब्ल्यू पी एल 23 के फाइनल में पहुंच गई है। डब्ल्यू पी एल 23 का फाइनल मुकाबला 26 मार्च को दिल्ली कैपिटल्स और मुंबई इंडियंस के बीच खेला जाएगा। दोस्तों ऐसे में वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और दोस्तों दिल्ली और मुंबई में से आपका फेवरेट टीम कौन सा है आप हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।